Hello दोस्तों, आज मैं आप लोगों को बताऊंगा अगर आपका phone pani में भीग जाता है तो आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें दोस्तों, इससे हमारी लेटेस्ट वीडियो आपको डेली मिलती रहेगी। फ़ोन के भीगने या पानी में गिरने की स्थिति में पहला काम ये करें, अगर आपका फ़ोन ऑन है तो दोस्तों उसे ऑफ कर दें और किसी भी बटन को बिना दबाए ऑफ करें। अगर दोस्तों बटन दबाकर उसके उसे ऑफ करते हैं तो उसमें उस फ़ोन में शॉर्ट सर्किट हो सकता है और ख़तरा भी हो सकता है दोस्तों। तो उसकी आप बैटरी निकाल कर उसे स्विच ऑफ करें, उसके बाद उसका सिम कार्ड, मेमोरी कार्ड सब कुछ निकाल दें। आप यदि आपके पास पुराना फ़ोन है जिसमें बैटरी निकालने की सुविधा नहीं है तो बैटरी, मेमोरी कार्ड और सिम कार्ड को आराम से निकाल लें और फ़ोन में जिसमें बैटरी ना निकल पाए तो शॉर्ट शॉर्ट सर्किट होने का ख़तरा बना रहता है। दोस्तों उसे क्या करें, जिस फ़ोन में बैटरी ना निकले दोस्तों उसे धूप में रख दें दस पंद्रह मिनट। दोस्तों ज़्यादा अगर आप रखते हैं धूप में तो उसका डिस्प्ले ख़राब हो सकता है, ध्यान रहे। दस मिनट तक दोस्तों उसे धूप में रखें ताकि उसका पानी सूख जाए। सूखने के बाद दोस्तों उसे पावर ऑफ कर दें। उसके बाद दोस्तों आपको फ़ोन में दिख रहे पानी को साफ कपड़े या पेपर से उसे पोंछ दें। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना होगा मैं बताता हूँ। अगर आपके पास हेयर ड्राई नहीं है तो फ़ोन को सूखे चावल में रख दें, लेकिन ख्याल रहे कि हेडफोन जैक में चावल ना जाए दोस्तों। उसमें कोई कपड़ा छोटा सा या फिर कागज़ डाल दें ताकि उस हेडफोन के जैक में चावल ना जा पाए। फ़ोन को कम से कम चौबीस घंटे तक सूखने के लिए छोड़ दें। भीगे चाव भीगे हुए फ़ोन को सुखाने का यह सबसे कारगर और आसान तरीका है। अब फ़ोन को चावल से निकालकर ऑन करें। अगर फ़ोन ऑन नहीं होता है तो चार्जिंग में लगाएं और इसके बाद भी दिक्कत आ रही है तो दोस्तों किसी मोबाइल रिपेयरिंग दुकान पर जाएं या फिर सीधे सर्विस सेंटर पर जाएं।
ताकि आपके फ़ोन को कोई प्रॉब्लम ना हो सके। दोस्तों दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सबकी मदद हो सके। Thanks for watching this video.